ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। सबसे पहले जान लेते हैं कि शंख किस दिशा में रखना चाहिए। तो दो शंख होते हैं, एक उत्तरावर्ती, एक दक्षिणावर्ती। जो दक्षिणावर्ती शंख होते हैं वो भगवान को नहलाने के लिए होता है और जो उत्तरीय शंख होते हैं वो बजाने के काम आता है। शास्त्र कहता है कि जो शंख बजाया जाता है उस शंख से कभी भी भगवान को नहलाया नहीं जाता, क्योंकि वो शंख हम लोगों का जूठा होता है। शास्त्र कहता है कि जो लोग शराब पीते हैं, बीड़ी तंबाकू आदि का सेवन करते हैं, उनको भी शंख न बजाने का उपदेश दिया गया है। सबसे महत्वपूर्ण बात, जब आप पूजा पर बैठते हैं तो शंख दाहिने हाथ की तरफ रखें और जल का पात्र बाएं हाथ की तरफ रखें। शास्त्र कहता है कि शंख को जमीन पर नहीं रखना चाहिए, शंख को चांदी की प्लेट पर रखें या चांदी की प्लेट नहीं है तो कोई भी प्लेट पर रख सकते हैं। दोस्तों, शास्त्र अनुसार सबसे पहले उस प्लेट पर फूल बिछा लीजिए और फिर उस फूल के ऊपर ही शंख रखिए। शास्त्र अनुसार नहलाने वाले शंख जिसमें पानी भरकर भगवान को नहलाया जाता है वो ऊपर की ओर रखा जाता है और बजाने वाला शंख जो ऊपर से कटा हुआ होता है वो नीचे की ओर करके रखा जाता है। शास्त्र कहता है कि जो शंख बजाने वाला होता है उसका पीछे का भाग अपनी ओर रखना चाहिए और निकला भाग भगवान की ओर रखना चाहिए। ऐसी बातें ग्रंथ में लिखी हैं और वो ग्रंथ है स्कंद पुराण। शंख के ऊपर चंदन लगाया जाता है, पुष्प भी चढ़ाए जाते हैं और शंख के ऊपर दूर्वा भी रखी जाती है और पवित्र वस्त्र भी रखा जाता है।
और है।
तो दोस्तों, स्कंद पुराण के अनुसार जाने शंख की महिमा क्या है। स्कंद पुराण कहती है कि जो व्यक्ति यदि शंख का दर्शन भी कर लेता है तो जैसे सूर्य भगवान के निकलने से अंधकार समाप्त हो जाता है, ठीक वैसे ही शंख के दर्शन मात्र से सभी प्रकार के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। जो व्यक्ति शंख को प्रणाम करता है या फिर आरती के समय जिस भी व्यक्ति के ऊपर शंख के पानी के छींटे पड़ते हैं उन लोगों को जीवन में कभी भी कुष्ठ रोग नहीं होता, ऐसा स्कंद पुराण कहती है। आपने अक्सर मंदिर में देखा होगा कि शंख के पानी के छींटे पुजारी जी आरती के बाद सभी भक्तजनों पर छिड़कते हैं। स्कंद पुराण कहती है कि जो शंख में जल भरकर भगवान को नहलाते हैं उनको अनंत पुण्य मिलता है। उनको इतना पुण्य मिलता है कि उनको शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता। हर हर महादेव।